सो हे YTBians की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों, आप लोगों के प्यार और ट्रस्ट की वजह से YTBHARAT की फैमिली आज 5000 प्लस सब्सक्राइबर के आसपास पहुंच चुकी है। और अगर हम 1 मंथ के व्यूअरशिप की बात करें तो ये लगभग 5 मिलियंस पहुंच चुका है। हाँ दोस्तों, इसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद YTBHARAT को इस मुकाम तक पहुंचाने के लिए। और लगातार हमारे सब्सक्राइबर बढ़ते ही चले जा रहे हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह क्योंकि मैं एक जेन्युइन कंटेंट उनको प्रोवाइड कर रहा हूं, आप लोग के कमेंट्स के लगातार आपको आंसर दे रहा हूं, तो आप लोग भी YTBHARAT पर पूरी तरह से ट्रस्ट कर रहे हैं। और यकीन मानिए आगे आपको जो भी कंटेंट दिखाया जाएगा वो ऑथेंटिसिटी के साथ, रिसर्च के बाद जरूर आपको पूरे प्रूफ के साथ दिखाया जाएगा। तो दोस्तों, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं भारत के सबसे खूबसूरत हिल स्टेशंस में से दो, manali और shimla के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा मेरे व्यूअर्स के बहुत सारे सवालों में से एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब, और उसके साथ साथ एडिशनल जवाब भी मैं आपको दूंगा जो पूछा जा रहा है कि shimla और manali में जाने का पूरे ईयर के अंदर सबसे बेस्ट टाइम कौन सा होता है। तो दोस्तों, मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि बहुत खुशी की बात है कि वो बेस्ट टाइम बस आने ही वाला है। इसके लिए अभी से पैकेज बुक कर लीजिए, तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि साल का सबसे बेस्ट टाइम बस आने ही वाला है। पैकेज बुक करिए और होकर के आइए manali और shimla. तो आइए मैं आपको सबसे पहले आपके उन सवालों के जवाब देना स्टार्ट करता हूं। इससे पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप YTBHARAT channel पर पहली बार आए हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड सब्सक्राइब बटन आ रहा है, क्लिक करो, सब्सक्राइब करो और साथ में बेल आइकन को दबाओ, ऑल को सेलेक्ट करो ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, ना अच्छा लगे तो डिसलाइक करना, या आप कुछ और तरह के डेस्टिनेशन के ट्रैवल पैकेज देखना चाहते हैं तो वो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। इसके साथ साथ अगर कोई फ्रेंड को जा रहा हो उसको शेयर कर दें ताकि उसको भी ये बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, आज मैं जो सबसे बड़ा सवाल था उसका जवाब दे रहा हूं। manali shimla कब जाएं पूरे साल के अंदर, सबसे खास टाइम कौन सा होता है, वो होता है दिसंबर और जनवरी। हाँ दोस्तों, दिसंबर और जनवरी में जाने के पीछे सबसे बड़ा रीजन है स्नोफॉल। और ये जो स्नोफॉल होता है, आप यकीन मानिए कि अगर आप किसी भी वर्ल्ड के किसी भी कोने में जाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप एक बार चले जाइए manali और shimla, उसके बाद जाके देखिए स्नोफॉल के दिनों में कि आपको क्या नज़ारा देखने में आएगा। क्योंकि मैं हर साल ज़्यादातर स्नोफॉल के अंदर जा रहा हूं, वैसे हर सीजन में जाता हूं लेकिन स्नोफॉल में हर साल जाता हूं। इस साल भी shimla manali जा रहा हूं। मैंने अभी से पैकेज बुक करवा लिया है और जिस एजेंसी से पैकेज बुक करवाया है उसका मैं आपको पूरा कॉन्टैक्ट डिटेल यहां पर शेयर करने जा रहा हूं, ऊपर स्क्रीन पर आ रहा होगा वो कॉन्टैक्ट डिटेल। उसके साथ साथ मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उस ट्रैवल कंपनी का कॉन्टैक्ट डिटेल दे रहा हूं। उस कंपनी पर जाकर के अगर आप खुद ही पैकेज बुक कराना चाहते हैं तो बुक करा सकते हैं, या इसके अलावा कोई भी किसी भी ट्रैवल कंपनी से जो ट्रस्टेड है उससे पैकेज को बुक करवाइए और जाइए। दोस्तों, दिसंबर और जनवरी में manali और shimla में घूमने का सबसे बेस्ट टाइम होता है मेरे अकॉर्डिंग और सभी के अकॉर्डिंग। तो आप दिसंबर और जनवरी में जब आप जाएंगे तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा जो मैं आगे आपको बताने जा रहा हूं। दिसंबर और जनवरी में जो भी आप पैकेज ले रहे हैं वो पैकेज आपका शेयरिंग कार का नहीं होना चाहिए, वो पैकेज आपका होना चाहिए इंडिविजुअल कार का। और इंडिविजुअल कार में भी अगर मैं बात कर रहा हूं अभी manali के बारे में, इंडिविजुअल कार में भी अगर मैं बात करूं तो वो 4x4 की होनी चाहिए, क्योंकि स्नोफॉल के दिनों में केवल 4x4, जैसे आपकी जिप्सी और आपकी महिंद्रा की थार, केवल यही दो गाड़ियां होती हैं जो चलती हैं। खास करके manali में तो जिप्सी ही चलती हैं 4x4 की। तो आप जब भी पैकेज बुक करें तो वहां बात कर लीजिएगा कि स्नोफॉल के दिनों में आप जो पैकेज दे रहे हैं इसमें स्नोफॉल में जाने के लिए वो चीज़ इंक्लूडेड है कि नहीं है, क्योंकि ऐसा ना हो कि जब आप वहां पर जाएं manali में स्नोफॉल पॉइंट, यानी कि क्योंकि सोलांग वैली जाने का टाइम मिलेगा आपको, अगर आप manali जा रहे हैं तो सोलांग वैली में केवल 4x4 गाड़ियां ही जाती हैं और 4x4 ही गाड़ियां होती हैं जो स्नोफॉल में चलने के लायक होती हैं। अगर आपके पैकेज में इंक्लूड नहीं है तो वो आपकी कॉस्ट वेस्ट हो जाएगी। तो पैकेज बुक करते टाइम पहले ही पता कर लीजिए कि आप 4x4 गाड़ी दे रहे हैं, क्योंकि स्नोफॉल पड़ सकती है, या उसके अलावा आप क्या ऑप्शन दे रहे हैं। स्नोफॉल तो आपको देखना ही देखना है, कहीं ऐसा ना हो कि जब आप जाएं तो आपको कुछ और ही भारी चपत पड़ जाए। इसके साथ साथ अगर आपको ऐसा पैकेज आप लेकर के जा रहे हैं जिसमें आपकी साइटनिंग इन्वॉल्व नहीं है तो वहां पर जाकर के आप खुद गाड़ी बुक कर सकते हैं। जब मैं पिछले साल गया था manali तो मेरे को लगभग 3,500 रुपये के आसपास पड़ा था। मैंने जिप्सी को बुक किया था, लेकिन हम लोग पूरा फ्रेंड्स का ग्रुप गया था, तो उस ग्रुप के अंदर लगभग हम लोग 5-6 लोग शामिल थे, तो 5-6 लोगों का 3,500 में डिवाइड हो गया, तो बहुत बहुत कम कॉस्ट पड़ा। वो हमको सोलांग वैली लेकर के गए और सोलांग वैली में ऊपर तक लेकर के गए, जो आपको सोलांग वैली का मेन एडवेंचर का पॉइंट है। और जो मैं आपको बता रहा हूं कि आप शेयरिंग कार करके ना जाएं, क्योंकि शेयरिंग कार क्या होती है, ज़्यादातर टेम्पो ट्रैवलर होती है। मेरे आगे इस वीडियो में मैं आपको यहां पर देखिए वीडियो आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा होगा, बहुत सारी टेम्पो ट्रैवलर रास्ते में खड़ी हैं। सोलांग वैली का अभी पॉइंट आया भी नहीं है, उससे बहुत बहुत किलोमीटर पहले, लगभग 2 से 3 किलोमीटर पहले सोलांग के उस मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट से उन्होंने टेम्पो ट्रैवलर ने ड्रॉप कर दिया है और यहाँ से उन लोगों को पैदल जाना पड़ा। इवन लास्ट टाइम जब मैं गया था तो मैंने देखा कि एक जो गर्ल थी वो रास्ते में बेहोश हो गई थी चलते चलते, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड होती है। शेयरिंग कार से आप जाएंगे और आपको स्नो पॉइंट से जब दूर छोड़ देंगे तो लगभग आपको जब 2-2.5 किलोमीटर प्योर बर्फ में चलना पड़ेगा, वो भी 3-4 मीटर की बर्फ में, तो आप समझ सकते हैं कितनी बुरी हालत हो जाएगी। आप इंजॉय भी नहीं कर पाएंगे, तबीयत भी खराब हो सकती है, कोई एक्सीडेंट भी हो सकता है।
तो शेयरिंग कार मत करिए। अगर आप शेयरिंग कार कर रहे हैं तो पहले से पैकेज वाले से बुक बात कर लीजिए कि वो 4x4 है कि नहीं। टेम्पो ट्रेलर बिल्कुल मत लीजिएगा। 4x4 Gypsy की बात करिएगा कि आपके पैकेज में इंक्लूड नहीं है कि नहीं है, या कोई और ऑप्शन दे सकते हैं, क्योंकि जिप्सी ही आपको स्नो पॉइंट तक लेकर के जाएगी सोलांग वैली में, जहां पर रोप वे है, जहां पर एडवेंचर एक्टिविटीज़ होती हैं, वहां पर आप जा सकते हैं। इसी तरह से अगर आप बात करें, हम लोग बात करते हैं, अब चलते हैं shimla की ओर। shimla में जो स्नो पॉइंट है वो आपको वैसे तो माल रोड पर ही मिल जाएगा, पूरी तरह से स्नो होती है वहां पर, तो कार करने की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। माल रोड पर ही पूरी तरह से आपको स्नोफॉल मिल जाती है। The rich पर आप जाएंगे, the mall पे जाएंगे, the lift पे जाएंगे, या आप स्कैंडल पॉइंट पे जाएंगे तो इतनी अच्छी स्नोफॉल होती है। आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं, वीडियो चल रहा होगा, इतनी अच्छी स्नोफॉल होती है कि आपको ऐसा लगेगा कि आप किसी सिल्वर की वैली में खड़े हैं। इतने खूबसूरत नज़ारे होते हैं तो मज़ा ही आ जाएगा वहां पर। जब आप the ridge पे जाएंगे तो वहां पर हिमाचल टूरिज्म का एक रेस्टोरेंट भी है, वहां पर जाकर के आप खाने पीने का भी इंजॉय कर सकते हैं। मैं जब गया था तो बहुत अच्छा फूड का मेरा एक्सपीरियंस रहा था स्नोफॉल के अंदर। तो ये मैंने आपको दो चीज़ें बताई। इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आप shimla के अंदर कुफरी जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है वो हॉर्स राइडिंग करने को मिलती है कि हॉर्स के थ्रू आप वहाँ पर अगर पॉसिबल है स्नोफॉल के अंदर तो जा सकते हैं, वैसे तो आपके हॉर्स चलते नहीं हैं, तो वहाँ भी आपकी इसी तरह से 4x4 की कार चलेगी, तो वहाँ पर भी आपको 4x4 की कार करनी होगी। तो सब कुछ कंफर्म करके जाइए स्नोफॉल के दिनों में जो आने ही वाला है दिसंबर और जनवरी में। पैकेज बुक करते टाइम अपने पैकेज प्रोवाइडर से पूछ लीजिए कि स्नोफॉल के दिनों में अगर हम जाएंगे तो स्नो पॉइंट तक कैसे पहुंच सकते हैं, क्या ऑप्शन है, जो भी हिडन हो वो आपको बता दे। सारे प्रोविजन पूछ करके ही आप इस पैकेज को बुक करिएगा। और इसके अलावा और कोई भी सवाल आपके रह जाते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हर सवाल का जवाब आपको YTBHARAT channel पर तुरंत दिया जाएगा, एक ही दिन में, एक ही घंटे के अंदर, और लगभग कई बार तो मैं एक एक मिनट में आप लोग के सवालों के जवाब देता रहता हूं। तो मिलते हैं YTBHARAT के इसी तरह के बहुत ही बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और हमेशा YTBHARAT channel पर बने रहना। धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।